एक बार एक आदमी एक बड़े खजूर के पेर पर चड़ता है वहाँ से खजूर तोड़ने के बाद वह नीचे उतरने लगता है पेर से कुछ दूरी पर एक संथ बैठे हुए थे उस आदमी को देख रहे थे लेकिन जब वह आदमी जमीन के 9 फीट की दूरी पर ही रह गया था तब वह संथ जोर जोर से चिला कर उस आदमी को आगा करते हैं भाई समल के उतरना हाथ मत छोड़ देना साबधानी से रखना नीचे 9 फीट जमीन और बची है गिर जाएगा तो हाथ फैर टूर जाएगा उस आदमी ने सोचा बड़े आजीब महराज है जब मैं सबसे उपर था तब तो कुछ नहीं बोला और अब मैं उतरनी वाला हूँ तो बोलती ही जा रहा है आदमी पेर से नीचे उतर कर संथ के पास जाता है पास तब आप मुझे बार बार चिला कर बोल रहे थे आगर ऐसा क्यों संथ ने कहा बेटा यह तो ध्यान देने लाएक बात है जब तुम सबसे जादा उचाई पर थे तब खतरा भी जादा था तब तो तुम खुद ही बहुत साबदान थे लेकिन जैसे जैसे नीचे आने लगे तो तुम्हारी लापरवाय भी बर गई थी moral of the story जिन्दिगी में भी यही होता है जब हम उचाई पर होते हैं खतरों के पास होते हैं तो बहुत जादा साबदान रहते हैं खुद पर पूरा विजवास होता है लेकिन जैसे जैसे खतरा कम होने लगता है लोग लापरवा हो जाते हैं असाबधान हो जाते हैं इसलिए हमें काम के दौरान हमें साब फोकस होकर काम करना चाहिए आपको यह कहानी कैसी लगी गुड या बैड कामें जरूर बताए और अच्छी लगी तो लाइक करके हमें बताए जितने लाइक आएं समझो उतने लोगों को हमारी यह कहानी पसंद आई और ऐसी इमेजिंग वीडियो के लिए हमें सस्क्राइब करना ना मुलें सस्क्राइब करके बेल आड़न को जरूर दबाएं